जै शनी देव, प्रिये भट्टनों, मैं स्वामी राजर्शी, आप सभी का कुरूरजनी श्रशी जी चानल पर हारदिक स्वागत करता हूँ, जहां आज की चर्चा का विशे है कि सितंबर 2022 का महिना आप सभी लोगों के लिए किस प्रकार रहने वाला हैं। सितंबर 2022 में तीन मुख्य ग्रहन, सूर्य, शुक्र और बुद्ध का राशी परिवर्टन होने वाला हैं। और इसका प्रभाव आपके जीवन में हर शेत्र पर पड़ेगा। इसलिए इसकी विस्तार से चर्चा आज के हम इस प्रोग्राम में करेंगे। ये राशी परिवर्टन शुब नहीं है भक्तनों, इससे आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए कुछ उपाय भी करने की यहाँ पर जरूरत है, जो मैं इस प्रोग्राम में आगे चलकर आपको बताऊंगा। तो आशा करता हूँ इस प्रोग्राम में अन तक आप हमारे साथ बने रहेंगे। इस मासिक राशीफल के कारे करम में आपके जीवन के सभी जरूरी शेत्रों की चर्चा विस्तार से की जाती है। फिर वो चाहें आपकी इंकम हो, जॉब की पोजीशन हो, यहाँ पर आपका व्यवसाई कैसा रहने वाला है, भाग ये कितना साथ देगा। साथ साथ शादी विवा के क्या योग बन रहे हैं, संतान प्राप्ती के क्या योग बन रहे हैं, पढ़ाई के संधर्ब में स्टूडेंट्स कैसा महसूस करेंगे, कैसी उनकी प्रोग्रेस रहने वाली है, स्वास्थे के दृष्टी से समय कैसा है, घर, मकान, माता पिता के स स्वास्थिकी दृष्टी से समय कैसा रहने वाला है। ये सभी चर्चा हम इस प्रोग्राम में करते हैं और ये सभी आपके हितों के लिए की जा रही है। तो भक्तनों, सभी बातों को जानने के लिए अन तक हमारे इस वीडियो में आप जरूर बने रहें। साथ साथ मैं आप सभी के लिए जनता दर्बार की जो सूचना है उसको दोराना चाहूंगा, उसको बताना चाहूंगा। ये जो जनता दर्बार है भक्तनों, आप सभी भक्तनों के अनुरोध पर शनी पीठ मंदिर में लगाया जा रहा है। जहांपर मुफ्त में हम अपने सभी भक्तनों को जीवन में आ रही हर परेशानी के उपाय बता रहे हैं। यहांपर एक रुप्या भी फीस में आपसे नहीं लिया जा रहा है। और हर गुरुवार, हर शनीवार, हर रविवार को यह जनता दरबार आप सभी भक्तनों की सुविदा के लिए शनी पीठ मंदिर इस्ट पटेन लगर नई दिल्ली में लगाया जा रहा है। के लिए आप मुझ से मिलकर अपनी परिशानी के उपाय प्राक्त करना चाहते हैं। तो आप इस जनता दरबार में रविवार के दिन पर शिरकत कर सकते हैं। सुभ ग्यारा बजे से लेकर दुपेर दो बजे तक यह जनता दरबार आपके लिए लगाया जाएगा। भारी से भारी संख्या में आकर इस जनता दरबार की जो अपॉर्चुनिटी है उसका लाब उठाएं। अपने जीवन में आ रही परेशानियों को जोतिश के अती वैज्ञानिक शास्तर के मांध्यम से उसकी विद्या के मांध्यम से मैं आपकी मदद करने का संपूर प्रयास जरूर करूँगा। हमेशा की तरह इस वीडियो को लाइक जरूर करें। कमेंट्स में जैशानिदेव लिखना ना भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जैशानिदेव प्रयाभद करनों अब हम यहाँ पर चर्चा करने जा रहे हैं कि सितंबर 2022 का ग्रह गोचर किस प्रकार रहने वाला है जो कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर भी अब देखने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग काल पूरुष की कुंडली का अध्यन करेंगे जिसमें सबसे पूर्व मेश राशी के भाव में राहु देवता विराजमान हैं। इसके बाद पूरे महीने राहु देवता यहीं पर विराजमान रहने वाले हैं। फिर हम आगे चलते हैं व्रिशब राशी में जिसके मालिक शुक्र हैं और शुक्र की राशी में मंगल ग्रहे पूरे महीने विराजमान रहने वाले हैं। इसके बाद तीसरा और चौथा भाव मुख्य ग्रहों से इस महीने बंचित रहने वाला है। अब बात करते हैं पंचम भाव की जो की सिंग राशी का भाव है जिसमें सूर्य देवता 17 तारिक तक यहाँ पर गोचर कर रहे थे अपनी ही राशी में परंतु इनका राशी परिवर्तन होने वाला है और 17 तारिक के पश्चात ये कन्या राशी में आकर निवास करने वाले है वहाँ पर शुक्र देवता भी पंचम भाव में ही महिने के शुरुवात में निवास कर रहे थे जो की 24 तारिक को यानि की 24 सितंबर से यहाँ पर अपनी नीच राशी कन्या राशी में आकर विराजमान हो जाएंगे अब ये एक खराब संकेत है क्योंकि यहाँ पर शुक्र पहले तो अपनी नीच राशी में जा रहे हैं वहाँ पर उनके शत्रु सूर्य देवता भी यहाँ पर निवास करने वाले हैं तो ये दोनों मिलाकर आपके लिए एक अशुब संकेत दिखा रहा है यहाँ पर कन्या राशी में छटे भाव में बुद्ध देवता जोके अपनी उच्छ राशी में विराजमान थे वो दस तारिक से यहाँ पर वक्री हो जाएंगे जब तक ये वक्री रहेंगे तब तक शुक्र देवता का नीच भंग नहीं होगा जब तक नीच भंग नहीं होगा तब तक आपको अश्यो प्रभाव देखने को मिलेंगे आगे चर्चा को बढ़ा रहें बात करते हैं सब्तम भाव को तो सब्तम भाव में महीने की शुरुवात में चंद्रमा और केतु दोनों ही ग्रह विराजमान है इसमें केतु तो पूरे महीने यहाँ पर तुला राशी में विराजमान रेने वाले हैं परन्तु चंद्रमा हर धाई दिन में अपनी राशी का परिवर्तन करते हैं और यहाँ पर परिवर्तन करके महीने के अंत में वो व्रिष्चिक राशी में आ जाएंगे यानि कि पूरा एक चक्कर लगाने के बाद चंद्रमा व्रिश्च ग्राशी में यहाँ पर एक अक्तूबर को गोचर कर रहे हूँ आगे अगर हम लोग देखें तो नवम भाव मुख्य ग्रहों से वंचित है इसके बाद शनी दशब भाव में विराजवान है मकर राशी में अपनी ही राशी में परंतू वो वक्रिय वस्ता में है इसी प्रकार ग्यारवा भाव जो कि कुम राशी का भाव है मुख्य ग्रहों से वंचित है और बार्वा जो भाव है जो की मीन राशी का भाव है वहाँ पर ब्रिहस्पत्ति इस पूरे महीने विराजमान है वैसे तो यह अपनी ही राशी में विराजमान के परंतु इस समय पर यह वक्री चल रहे हैं और इसका प्रभाव हर व्यक्ति के जीवन में भिन भिन प्रकार से होने वाला है तो भक्तनों यहाँ पर जो सबसे खतरनाक स्थिती जिसका निर्मान हो रहा है वो सूर्य, शुक्र और वक्री बुद्ध का कन्या राशी के अंदर जो गोचर इस महीने के मध्धे से शुरू होगा वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा सतर्क ता बरतने वाला समय साबित होने वाला है और इस समय पर कौन सा उपाय आपको करना है इसकी विस्तार से चर्चा इस प्रोग्राम में हम करेंगे आप लास्ट तक हमारे साथ बने रहे आगे चर्चा को बढ़ा रहे हैं बात करते हैं जॉब की द्रिष्टी से या आपने व्यापार की द्रिष्टी से हालाद कैसे रहने वाले हैं आपके वर्ट प्रेस या जॉब मिलने की कित्ती संभाव नाए है या फिर प्रमोशन मिलने की कित्ती संभाव नाए है कि कौन से दिनों में चंद्रमा आपको शुबफल प्रदान कर सकते हैं तो मुझे यहां पर दिखाई देता है 13 या 14 तारिक के आसपास आपको कुछ शुबफलों की प्राप्ति हो सकती है इसके बाद कहीं जाकर 23 तारिक के आसपास में मैं कहूंगा यह समय आपके लिए अच् प्लेस पर लिए जारे किसी इंपोर्टेंट डेसिजन के रिष्टी से शुब रहने वाला है जै शनी दे प्रेभक्त करूं मैं गुरु रजनी शरीशीशानी पीठ मंदिर 38 पटा ठारा इस पटे लगने दिली से आज कोने आप सभी के समझ प्रस्त दुगा हूं आप सभी क के लिए एक शक्तिशाली चमतकारी सुदर्शन लॉकेट को लेकर यह सुदर्शन लॉकेट जो आप अपने गले में धारण करके अपने जीवन में सभी प्रकार की परिशानियों को दिने दिने करके दूर कर सकते हैं इस सुदर्शन लॉकेट के अंदर सभिस्त नवगरे द देवताओं का रतन या उपरतन लगा हुआ है प्रतेक रतन उस ग्रह देवता के तांत्रिक बीज मंतरों के द्वारा सेम मेरे द्वारा अव्यमंतित है प्राठ पतिष्ठित है और जागरत है साथ ही साथ इसके नीचे जो भगवान विश्नु के सुदर्शन चकर का प्रतीक इस प्रत्वी पर उपस्थित रतन है जिसे हम गौंती चकर के नाम से जानते हैं ये गौंती चकर भगवान विश्नु के सुदर्शन चकर का प्रतीक है जो आपके सभी प्रकार की परिशानियों को दूर करने में समर्थ है इस शक्तिशाली गौंती चकर वाले सुदर्शन लॉकेट को धारण करने वाला व्यक्ति धीमे धीमे करके अपनी सभी प्रकार की परिशानियों को दूर करते हुए अपने जीवन में सुक उसांती, सुभाद्य और आनंद की प्राप्ति करता चला जाता है अपनी जीवन में खुशियां प्राप्त करता चला जाता है वो तो बहुत अच्छी तरीके से जाते होंगे मेरे वीडियो के बीच में आप ही लोगों के बहुत सारे वीडियो लगे होते हैं जिसमें आप जैसे भाई बहन बोल रहे होते हैं कि उन्होंने मेरे द्वारा दिये गए उपाये से किस प्रकार से अभूत पूर वो फाइदा उठाया है। उनकी परिशानिया किस प्रकार से अभूत पूर रोब से दूर हो गई हैं। और वो निजबतरतर्की के मार्क पर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। यह सब परमपिता परमात्मा की उस साधना के फल सरूप है जो मैं पिछले 32 वर्षों से उनकी मंत्रों की विभिन्न मंत्रों की साधना नित्य प्रती करता हूँ। उस साधना की फल सरूप, मेरे को जो शक्ती प्राप्त हुई है, उसी शक्ती से, यह दिव्य सुधर्शन लौकिट को मैं मन्त सिद्ध करता हूँ, प्राण पतिष्डित करता हूँ और जागनत करता हूँ, साथ ही साथ, मैं आप लोगों के लिए इस लौकिट के साथ, उन सभ नहीं मिलेगी, क्योंकि इसका एक एक शब्द मेरे से में के द्वारा रचित है, जिस साधना को मैं पिछले 32 वर्षों से कर रहा हूं, वो ही साधना, अपने जीवन के अंतिम पड़ाओं में आकर, मैं आप सभी लोगों को सुपुर्द करता हूं, ताकि आप इस साधना के बल पर अपने जीवन में परमपिता परमात्मा की डायरेक्ट क्रपा, डायरेक्ट आशिरवाद प्राफ्त कर सकें, और अपनी सभी प्रकार की परिशानिया को दूर कर सकें इस अद्वुत पुस्तक में, जिसमें विविन देवी देवताओं के, विविन प्रकार की साधना है, प्रॉपर तरीके से बताई गई है, प्रॉपर साधना की डिटेल दी गई है, उस साधना के फन्सरूप आप अपने जीवन में परमपिता परमात्मा की दिवे करपा, निरंतर प्रात्त कर सकते हैं, तो यह साधना की पुस्तक हमारी मंदिर की और से, शनी पीट मंदिर की और से निशुल्क वित्रन के लिए है, जो व्यक्ति यहां आकर इस पुस्तक को फ्री अफकॉस लेना चाहते हैं, उन सभी का स्वागत है, वो पिना किसी चीज़त के आकर ले जा सकते हैं, किन्तो जो लोग खाली इस पुस्तक को घर बैठे प्रात करना चाहते हैं, उनके लिए निश्यत रूप से एक पोस्टिंग, पोस्टेज का कोरियर चार्जर और शिपिंग और पैकेजिंग के जो खर्चे हैं, वो उनको अवश्य ही देने पड़ेंगे, तो जूबियक्ति, कि इस अद्भुत और जमतकारी सुदर्शन लोकेट को अपने नाम की फूजा के अमसार मंगवाना चाहते हैं, मंद सिर्पार्पति से जागरत, जिसे मैं स्वेम करता हूं, उसे घर बैठे प्राप करना चाहते हैं, तो बिना किसी जिज़क के, आप इस सुदर्शन लिए हमें स्क्रीन पर आ रहे हैं नमरों पर रिक्वेस्ट कर सकते हैं, उसके लिए डारेक्ट मोबाईल एप पर भी जाकर आप इसको ओर्डर कर सकते हैं, जो इसकी पर मोबाईल एप आ रही है, एस्टोलोजी वाई गुगल प्लेश स्टोर से डाउनलोड करके, आप इस के लिए आप वहाँ पर करस कर सकते हैं, तो यह डिवे सुदर्शन लोकिट, आप को घर बैठे, चाहे आप हिंदुस्तान की किसी भी कहौने में रहते हूं, चाहे विश्वर की किसी भी कहौने में क्यों ना रहते हूं, आपको अवश्य भीज दिया जाएगा, जै शंदित मेरा नाम मिलाक्षी है, और मैं डेली में रहती हूं, नाइडा में काम करती हूं, बहुत जादा परिशानती है अपनी चीजों को लेकर, लोकडाउन में बहुत जादा में लाउस हो गया था, फिर मैंने गुजी से अपांटमेंट लिया, देन उनसी वीडियो बात की, फिर मेरा पूरा पीजी फुल है और मैं बहुत सैडिस्फाई हूं, गुरुजी के सारे जो सजेशन्स थे, अन्रिक्स वगएर थी, पब्लिक को यह कहना चाहती हूं कि, अगर कभी भी ऐसी कोई प्रॉब्लम हो, तो मुझे लगता है कि गुरुजी से आकर मिलना चाहिए, उसे स सजेशन्स लेने चाहिए, पॉकस ऑफ माइंड में जितने में डिस्टरबंस होते हैं, वो क्लेर हो जाते हैं, हमारा फोकस लग जाता है, जहां हम लगाना चाहते हैं, और तरक्की वगएर बहुत अच्छी होती है, क्योंकि मेरा ताज हमें आए थी, मेरी एक बिली थी, वो सब्सक्राइब करें जिसे करके सितंबर 2022 को आप अपने लिए बहतर बना सकते हैं, तो मेरा सुझाव यहां पर होगा, कि आप यहां पर शुक्र देवता ही सबसे जादा पीड़त हो रहे हैं, विशेश तोर पर क्योंकि शुक्र सूर्य के घर में विराजमान है, सूर्य के दुशमन गरह बन रहे हैं, फिर वो अपनी नीच राशी में प्रवेश कर रहे हैं, तो यह पूरा महिना शुक्र की दुष्टी से खराब जा रहा है, तो शुक्र देवता को इस समय पर प्रसंद करना अध्यम तो जरूरी बन जाता है, तो देकि शुक्र देवता को करें ये भी आप लोगों के लिए बहुत शुब पल ले करा सकता है शुक्र देवता को मस्बूती पैदान करें इसके साथ सार शुक्र देवता के बीज मंतर का मित्य प्रती दिन एक माला जब भी शुक्र देवता को आपकी कुणली में बल देगा और उनके अशुब प्रभा दे रहे हैं आशा करता हूँ ये प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक जरूर करें कमेंट्स में जय शेंदेर लिखना बिल्कुल भी न पुल जनता दर्बार की सूचना को दुबारा दोर आ रहा हूँ कि जनता दर्बार हर गुरुवार शनिवार और रविवार को आपकी सुविधा के लिए शनिवीश मंदर में लगाया जा रहा है एक रुपया भी आपसे पीस में नहीं लिया जाएगा मुस्क में सभी जा तक जोतिश परामर्स ताप कसे इसके लिए स्क्रीम पर आरे नमबरों पर हमसे संपाई चलिए भक्तरों अब आप लोगों से विदा लेता हूं मुलाकात होगे अगले में दे तब तक के लिए जैस शनिवीश पर आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो